तो मुझसे अगर पूछोगे ना देखो फिलोसफी बड़ी-बड़ी बाते उन सब को अगर मैं साइड में रखके प्राक्टिकल बात करूँ प्राक्टिकल सिर्फ अपने लिए पढ़ाई करो अपनी जिन्दिगी के लिए पढ़ाई करो अपने करियर के लिए पढ़ाई करो क्योंकि अगर आप जीवन में कुछ नहीं बन पाए अगर आप अपने घरवालों पे डिपेंड हुए तो आपको वहां से भी प्यार और रिस्पेक्ट नहीं मिलेगा ऐसी फैमिली जर्रेरेस्ट होती है यह मैं आपको बिल्कुल अनुसली बता रही हूं जो शायद उसकी मम् बाद सेलेक्शन नहीं हुआ तो चार-फाथ साल में जाकर आपको रिलाइज होंगी इसलिए बिल्कुल सेल्फिश होके अपना करियर बनाने के लिए ताकि आप फाइनांशली इंडिपेंडेंट हो जाएं आपको किसी से पैसे मांगने नहीं पड़ें आप पढ़ाई कर ल झाल